हेलो फ्रेंड, आज मैं आपके साथ एक बैक नेक की डिज़ाइन शेयर करूंगी। तो blouse का लेंथ मैंने लिया है थर्टीन इंच, ये रेडी होके हो जाएगा ट्वेल्व इंच। शोल्डर मैंने लिया है five point five inch, arm hole लिया है five point seven five inch, one point two five inch पे मैंने बैक आर्म होल को कट कर लिया है। थर्टी सिक्स चेस्ट का फोर्थ पार्ट नाइन इंच, डेढ़ इंच मार्जिन, थर्टी टू वेस्ट का फोर्थ पार्ट एट इंच, एक इंच डार्ट और डेढ़ इंच मार्जिन। साढ़े चार इंच पे मार्क करना है डार्ट के लिए, चार इंच ऊपर दोनों तरफ आधा आधा इंच करके डार्ट की मार्किंग करना है। अब नेक को ड्रॉ करना है। नेक की चौड़ाई मैंने लिया है थ्री इंच और नेक की लेंथ मैंने मैंने लिया है टेन पॉइंट फाइव इंच और नीचे से नेक की चौड़ाई मैंने रखा है फोर इंच। अब एक बॉक्स ड्रॉ कर लेना है। साढ़े छः इंच नीचे सिक्स पॉइंट फाइव इंच पे एक मार्क करना है और उस मार्क से डेढ़ इंच ऊपर और एक मार्क करना है और डे इसके यहाँ पे इसकी चौड़ाई रखना है साढ़े चार इंच करके इस तरह से ये दोनों पॉइंट को ज्वाइन करना है और साढ़े छः इंच पे नीचे से एक इंच पे मार्क करके इस पॉइंट से लेके इस पॉइंट को ज्वाइन कर लेना है। इस तरह से ऊपर के तरफ का डिज़ाइन को ड्रॉ करना है, नेक को ड्रॉ कर लेना है और नीचे के तरफ इस तरह से नेक को ड्रॉ कर लेना है। अब इसके ऊपर पेपर पेस्टिंग को मैं रखूँगी। इस तरह से इस सेंटर पे एक मार्क करके आधा पेपर पेस्टिंग को इस तरह से इसके ऊपर रखना है और ये जैसा मैंने नीचे नेक में ड्रॉ किया है एकदम वैसा ही पेपर पेस्टिंग के ऊपर ड्रॉ कर लेना है और इसके बाहर और एक लाइन ड्रॉ कर लेना है। अब ये दोनों लाइन को कट कर लेना है। अब लाइनिंग के फैब्रिक के ऊपर ये पेपर पेस्टिंग को रखना है और आयरन करके इसको चिपका लेना है। इस तरह से सही से सेट करके रख के आयरन करके मैं इसको चिपका लूँगी। तो लेकिन मैं इसके इसको मैं आयरन से नहीं, मैं फैब्रिक ग्लू से मैं इसको मैंने चिपका लिया है। ये फैब्रिक ग्लू से भी ये बहुत सुंदर ये ये चिपका जाता है। अब मेन फैब्रिक को लेना है और मेन फैब्रिक के राइट साइड के ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को रखना है और नेक के बराबर इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है।
एकदम पेपर पेस्टिंग के पास पास ये सिलाई को लगाना है। इस तरह से नेक के ऊपर सिलाई लगा लेना है। अब थोड़ा सा मार्जिन रख के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट कर लेना है और नेक के चारों तरफ छोटे छोटे से कट लगाना है। और जहाँ पे ये कॉर्नर, जहाँ पे ये घुमाई का कॉर्नर है वहाँ पे कट अच्छे से लगा लेना है। और फिर इसके कॉर्नर को भी अच्छे से इस तरह से निकाल लेना है और लाइन के फैब्रिक को पीछे की तरफ पलट लेना है। पलट के इसको अच्छे से सेट करके सेट कर लेना है। सेट करके इसके ऊपर टॉप स्टिच लगाना है और लाइनिंग के फैब्रिक के साथ मेन फैब्रिक को अटैच कर लेना है। तो नेक के ऊपर पहले टॉप स्टिच लगा लेना है और फिर लाइनिंग के साथ मेन फैब्रिक को सिल के ये दोनों को अटैच कर लेना है। अब जो एक्स्ट्रा मेन फैब्रिक निकला हुआ है इसको कट कर लेना है। कट करके दोनों को बराबर कर लेना है। अब ये दोनों साइड को डार्ट को सिलना है और कमर पट्टी से कमर को फिनिश कर लेना है। तो आधा इंच का जो मैंने मार्जिन लिया है इसको इस तरह से फोल्ड करके दोनों साइड के डार्ट को सिल लेना है। तो एक साइड के मैं डार्ट को जिस तरह से मैंने सिला है दूसरे साइड के डार्ट को भी उसी तरह से ही सिल लेना है। अब डेढ़ इंच चौड़ी स्ट्रेट पट्टी से कमर को फिनिश कर लेना है। तो पट्टी को blouse के ऊपर इस तरह से रखना है, रख के आधा इंच मार्जिन दे के पहले इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। फिर इसको खोलना है, खोल के इसके ऊपर प्रेस स्टिच करना है। फिर पट्टी को पूरा पीछे की तरफ पलट के डबल फोल्ड करके इसके ऊपर और एक स्टिच लगा लेना है। तो इस तरह से सिलाई करके कमर पट्टी से कमर को फिनिश कर लेना है। अब मैंने डेढ़ इंच चौड़ी मेन फैब्रिक लिया है और इसके दोनों साइड को इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके फोल्ड करना है और फिर सेंटर से इसको फोल्ड करके इसके कॉर्नर पे एक साइड पे सिलाई लगा लेना है।
इस तरह से सेट करके इसके एक साइड पे पहले सिलाई लगाना है, फिर इसके दूसरे साइड में भी सिलाई लगा लेना है। अब दो इंच मेजरमेंट करके छोटे छोटे स्ट्रिप कट कर लेना है। अब blouse को लेना है और नीचे की तरफ जो नेक है वहाँ पे एक इंच पे दूरी पे एक मार्क करना है, फिर 1.25 इंच दूरी पे और एक मार्क करना है। तो इस तरह से तीन मार्क कर लेना है। अब ये स्ट्रिप को इस तरह से फोल्ड करना है। फोल्ड करके जहाँ पे ये निशान मैंने दिया है उसके वहाँ पे ये स्ट्रिप को रखना है, रख के इसके ऊपर सिलाई लगा लेना है। फिर दूसरे निशान के निशान के पास भी, भी स्ट्रिप को इस तरह से फोल्ड करके रखना है और फिर तीसरे में भी इसी तरह से रख के सिल लेना है और लॉक कर लेना है। इसी तरह से दूसरे साइड में भी ये स्ट्रिप को अटैच कर लेना है। निशान के ऊपर ही ये स्ट्रिप को फोल्ड करके रखना है और सिलाई कर लेना है। इसी तरह से मैं इस साइड में भी स्ट्रिप को फोल्ड करके रखूँगी। तो ऊपर से एक इंच छोड़ के ये स्ट्रिप को लगाना स्टार्ट करना है और फिर थोड़ा सा गैप देके फिर दूसरे स्ट्रिप को रखना है। इस तरह से थोड़ा थोड़ा सा गैप देके यहाँ पे स्ट्रिप को अटैच कर लेना है। इस तरफ जिस जैसे मैंने स्ट्रिप को अटैच किया इसके दूसरे साइड में भी इसी तरह से स्ट्रिप को अटैच कर लेना है। तो मैंने दोनों साइड पे स्ट्रिप को अटैच कर लिया है। तो यहाँ पे मैं लेस नहीं लगाऊंगी, तो इसके लिए मैं इसमें और एक बार सिलाई लगा ले रही हूँ। तो इससे जो स्ट्रिप है ये और भी पक्का हो जाएगा। तो इस तरह से पूरे नेक के ऊपर और एक बार सिलाई लगा लेना है। अब साढ़े चार इंच चौड़ाई में और लंबाई में मैंने एक स्क्वायर पीस फैब्रिक लिया है, एक मेन फैब्रिक लिया है और एक लाइनिंग का फैब्रिक लिया है। तो मेन फैब्रिक को पहले इस तरह से ट्रायंगल में फोल्ड करना है, फिर और एक बार फोल्ड करके जहाँ पे फोल्ड है उस तरफ इस तरह से हल्का सा राउंड देके नीचे की तरफ कट कर लेना है। और लाइनिंग के फैब्रिक को भी इसी तरह से ही फोल्ड करना है। फोल्ड करके ट्रायंगल में फोल्ड करके इसके भी नीचे की तरफ गोलाई में कट कर लेना है।
तो इस तरह से दो लाइन का फैब्रिक हो गया है। अब मेन फैब्रिक के राइट साइड के ऊपर मैं समोसा लेस को लगाऊंगी। तो इसके राइट साइड को मेन फैब्रिक के ऊपर उसका राइट साइड होना चाहिए, इसके रॉन्ग साइड के ऊपर सिलाई लगाना है। तो थोड़ा सा मार्जिन रख के इसके ऊपर सिलाई लगाना है और फिर इसके ऊपर लाइनिंग के फैब्रिक को रखना है और जहाँ पे मैंने पहले सिलाई किया है उसके ऊपर ही दूसरा सिलाई को करना है। करके इस तरह से इसको पीछे की तरफ इस तरह से घुमा के फिर इसके ऊपर टॉप स्टिच लगा लेना है। और जो दोनों फैब्रिक को फिर इसको एकदम इक्वल कर लेना है। फिर डोरी को लेना है, डोरी को इसके सेंटर पे इस तरह से रखना है और थोड़ा सा मार्जिन देके इसके ऊपर सिलाई लगाना है। सिलाई लगा के एक्स्ट्रा फैब्रिक को कट करके इस तरह से इसको सीधा करके एक लटकन बना लेना है। तो मैंने एक साइड पे मैंने लटकन बनाया, इसके दूसरे साइड पे मैंने अभी लटकन नहीं बनाया है। पहले ये डोरी को इसके अंदर पहले मैं डाल लूँगी। तो मैं पिन के हेल्प से इस तरह से डोरी को जिगजैग पैटर्न में इसको इस तरह से डालना है। एक लूप के छोड़ के दूसरे लूप में इस तरह से डाल के डोरी को अच्छे से एडजस्ट कर लेना है। तो जिस तरह से मैं दिखा रही हूँ तो इस तरह से डोरी को लगा लेना है। तो एक साइड में मैंने जिस तरह से लटकन को बनाया है, इसके दूसरे साइड में भी इसी तरह से ही लटकन को बना लेना है। तो मैंने इसके दूसरे साइड में भी लटकन को बना लिया है। तो इस तरह से डोरी को, अब इसको डोरी को यहाँ पे गांठ लगा लेना है। जितना ज़रूरत है उसको करके इस तरह से फोल्ड करके एक, एक फूल जैसा इस तरह से बना लेना है। और यहाँ पे मैं मोती को अटैच करूँगी। तो इस तरह से इस साइड में भी मोती को अटैच कर लेना है। फिर इसके सेंटर से यहाँ से निकाल के ये गैप से इसको निकालना है और फिर दूसरे मोती को भी अटैच कर लेना है। तो इस तरह से ये पूरे ये ऊपर स्ट्रिप के ऊपर मोती को अटैच कर लेना है ये दोनों साइड पे। तो मैंने ये दोनों साइड में मोती को अटैच किया है और ये डिज़ाइन बनने के बाद इस तरह से दिखेगा। तो फ्रेंड्स, अगर अगर आपको ये, ये मेरा वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और बेल बटन को भी प्रेस कर दीजिएगा। Thank you.